हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Education Guru पे। आज हम आपको बताने वाले हैं कि bhupendra narayan mandal university जो कि बिहार में स्थित है, अगर इस यूनिवर्सिटी से आपको अपनी डिग्री अप्लाई करनी है तो आप कैसे कर सकते हैं, तो पूरा प्रोसेस हम आपको बताएंगे, बने रहिए हमारे साथ में। सबसे पहले आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाना है, जैसा कि हमने आपको अपनी स्क्रीन में दिखाया हुआ है। देन फिर आपके सामने सीधा साइट को ओपन करते ही एक apply degree का ऑप्शन दिया हुआ है। इस apply degree पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करते हैं आप तो क्लिक करने के बाद में आपके पास में एक नया सरफेस आएगा। देखिए इस तरह का सरफेस आपके सामने आ जाता है। लिखा हुआ है online request for degree certificate, provisional certificate, marksheet, migration. तो आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं इस पोर्टल के थ्रू। देन फिर सबसे पहले आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है रजिस्ट्रेशन नंबर का। आप इस पोर्टल में सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देंगे। देन फिर आपको लास्ट रोल नंबर लिखा हुआ है, यानी कि मान लीजिए अगर आपका कोई तीन साल का कोर्स था, बीए का कोर्स था, तो बीए फाइनल ईयर का यानी कि थर्ड ईयर का जो आपका रोल नंबर था आप डाल देंगे। दो साल का कोर्स था एमए या एमबीए का, तो सेकंड ईयर का लास्ट ईयर का यानी कि आप अपना रोल नंबर डाल देंगे। देन फिर नेम का ऑप्शन है, आप अपना नाम इंग्लिश में डाल देंगे जो कि आपकी मार्कशीट पर है या फिर आपके एडमिट कार्ड पर है, जो भी यूनिवर्सिटी रिकॉर्ड के अंदर आपने दिया हुआ है। देन फिर आपका नाम हिंदी में आएगा, एज पर आपका जो आधार कार्ड है उसके हिसाब से आप अपना नाम हिंदी में डाल देंगे। अगर आधार कार्ड पर कोई करेक्शन है तो कोई बात नहीं, जो भी आपका नाम हिंदी में बनता है वो आप डाल देंगे। देन फिर आप अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल या फीमेल, जो भी आपका जेंडर है आप उस हिसाब से डाल देंगे। देन फिर आपको अपनी एक करेक्ट ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी बिल्कुल सही डालें, बिकॉज यूनिवर्सिटी से कई बार डिग्री आपको ऑनलाइन भी आ जाती है, कई बार आप अपनी डिग्री ट्रैक करते हैं वो आपको कोरियर भी कर देते हैं, कई कम्युनिकेशन जो होते हैं आपके ईमेल आईडी के थ्रू होते हैं, तो ईमेल आईडी आप बिल्कुल सही डालें। देन फिर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है बिल्कुल सही। देन फिर इसमें एक रिक्वेस्ट फॉर का ऑप्शन है डिग्री सर्टिफिकेट, तो इसमें आप अपना डिग्री सर्टिफिकेट के ऑप्शन को आप क्लिक कर देंगे। देन फिर कोर्स का ऑप्शन दिया हुआ है, जो एग्जाम्पल दिया हुआ है आपके सामने इसी हिसाब से आप अपना इसमें कोर्स सेलेक्ट कर देंगे। बीएससी है, बीए है, ऑनर्स है, बीएड है, बीसीए है, जो भी आपका ऑप्शन है, जो भी आपका कोर्स है वो कोर्स में आप डाल देंगे। देन फिर आपको कॉलेज या डिपार्टमेंट जो भी था आपका वो आप चूज़ कर लेंगे, कॉलेज का नाम आप डाल देंगे, यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट आप इसमें डाल देंगे। देन फिर आता है सेशन। सेशन देखिए बहुत ध्यान से आपको डालना है। जैसे मान लीजिए आपका तीन साल का कोर्स था, चौदह से सत्रह का इसके अंदर एक सैंपल दिया हुआ है, फोर्टीन टू सेवनटीन। अगर आपका जो भी सेशन था सेवनटीन टू ट्वेंटी था, 18 टू 21 था, जो भी सेशन था, इसी फॉर्मेट के हिसाब से आप इसमें डाल देंगे। देन फिर आपका ईयर ऑफ पासिंग आप डाल देंगे कि जिस भी ईयर में आप पास हुए थे, 2021 में हुए थे, 20 में हुए थे, 18 में हुए थे, जिस भी ईयर में आप पास हुए थे आप अपना वो ईयर डाल देंगे। देन फिर अगला ऑप्शन आता है डेट टू रिसीव डिग्री। जिस डेट पर आपको डिग्री रिसीव करनी है वो आप इसमें डाल देंगे। गेट डेट का इसमें ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करके अपनी डेट ले सकते हैं। मिनिमम थर्टी डेज़ का आपको टाइम इसमें देना पड़ेगा यूनिवर्सिटी को डिग्री अप्लाई होने के बाद में। इसके बाद में आपके पास में ऑप्शन आता है कि आपको आपकी डिग्री सेल्फ कलेक्ट करनी है, यानी कि खुद जाकर फिजिकली यूनिवर्सिटी से कलेक्ट करनी है, या फिर आपको बाय पोस्ट कलेक्ट करनी है। तो जो भी फैसिलिटी आप चूज़ करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। By post, by speed post ये यूनिवर्सिटी जो होती हैं आपके डॉक्यूमेंट्स आपके घर पर भेजती हैं। तो बाय पोस्ट का ऑप्शन हम चेक कर लेते हैं, बिकॉज फिजिकली तो आप जाकर यूनिवर्सिटी में ले ही सकते हैं। तो देन फिर ऑप्शन आता है कि आपको जो आपकी डिग्री है वो विद इन इंडिया मंगानी है या आउटसाइड ऑफ इंडिया मंगानी है। तो हम फिलहाल विद इन इंडिया को क्लिक कर देते हैं, बिकॉज हम मैक्सिमम स्टूडेंट्स इंडिया से हैं तो हम अपनी डिग्री को इंडिया में ही मंगाते हैं। देन फिर आप अपना एड्रेस इसमें फिलअप कर देंगे। एक बात का हमेशा ध्यान रखना स्टूडेंट्स, जो एड्रेस है वो बिल्कुल सही फिलअप करना है विद पिन कोड नंबर, क्योंकि अगर आप अपना पिन कोड नंबर सही नहीं डालेंगे तो डिग्री आपके घर पर, आपके एड्रेस पर नहीं पहुंच पाएगी। देन फिर आपको सेव एंड मेक पेमेंट के ऑप्शन पर जाकर अपनी पेमेंट कर देनी है। इसके बाद नो योर स्टेटस पर जाकर आप अपनी डिग्री का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। जब आप इस लिंक को ओपन करेंगे तो देखिए सबसे ऊपर नो योर स्टेटस का ऑप्शन दिया हुआ है, तो इस स्टेटस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास में ये ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, आईडी रजिस्ट्रेशन। आप अपना आईडी रजिस्ट्रेशन डालकर इसको सबमिट करके आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट निकला है या नहीं निकला है, बना है या नहीं बना है। पूरा स्टेटस आपको इसमें मिल जाता है। आशा करता हूं कि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। इस तरह के अपडेट्स टाइमली लेकर हम आपके पास में आते रहते हैं। अगर आपके स्टिल कुछ क्वेश्चन है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।